हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब लोग आई होप आप सब लोग ठीक होंगे तो आए शुरू करते हैं आज जो हमारा टॉपिक है दोस्तों इस टॉपिक का नाम है कि कंप्यूटर में वट इस एल्यू एल्यू क्या होता है कंप्यूटर में खासकर कि बीसी के जो सब्सक्राइब करेंगे जिससे कि आपको क्या कर सके आसानी से एक्जाम को क्रेक कर सके और अपनी नॉलेज को भी बढ़ा सके तो आइये प्रेजेंटेशन में चलते हैं यह हमारी Durant दोस्तों जैसा की आप लोग देख सकते हैं कि यह क्या दोस्तो क्या जि आए कि अल्यू का मतलब होता है तो यूनिट, टिक है दुछनिन लें पर, एं अर्थमेटिकल यूनिट यौनिट इज आ मेजिर कम्पोनेंट आप दा सेंटरल प्रोशेशन उनिट अफ और कम्प्यूटर सिस्टम इ्ट मीन्स का खाता है कि सेंटरल प्रोशेशन इस सेंघ्ग मतलब हो एं दोस्तोउ CPU, CPU का क्या है कि जो arithmetic logical unit है, यानि ALU वो क्या है, एक बहुत जादा major component है computer system में CPU का तीछे नंबर पर आता है दोस्तों, in some microprocessor architecture the ALU is divided into the arithmetic unit, AU and the logical unit, LU यानि कि कुछ microprocessor को ऐसे architect किया गया है, जिसमें क्या किया गया, ALU को दो divide में दो divide कर दिया गया है, दो भाग में, पहला कौन सा है दोस्तों, arithmetic unit और दूछरा कौन सा है logic unit, ठीक है पहला कौन सा है दोस्तों, arithmetic unit और दूछरा कौन सा है logic unit कुछ ही microprocessor में क्या कि ALU को divided by 2 कर दिया गया है, चौते नंबर पर आता है, an ALU can be designed by engineer to calculate any operation यानि कि ALU को किस लिए design किया गया है, ALU को इसलिए design किया गया है, इंजीनियरों के द्वारा, ता कि यह क्या कर सके, कि operation को calculate या perform कर सके पाच्वा, an arithmetic logic unit is also known as integer unit, यानि कि ALU को हम किस नाम से जानते हैं, IU के नाम से भी जानते हैं, ALU को to handle all the calculation the CPU may need. यानि कि ALU है, वो क्या करता है? ALU एक ऐसा part होता है CPU का, जो क्या करता है CPU में perform होने वाली कैल कॉलेशन को क्या करता है, कि handle करता है यानि CPU में जो भीён calculation होने वाली है, उसको ALU क्या करता है? Handle करता है. अगला ALU routinely perform the following operation, ALU क्या है कि perform करता है following operations को जैसे कि logical operation जैसे कि हो गया these include and, or, not, exor, nor, end, etc यानि कि ये सारे के सारे क्या होते है logical operator logical operator को कैसे perform कराता है and हो गया, or हो गया, not हो गया exor, nor, nor हो गया and in end हो गया इन operations को perform कराता है bit shifting operator को भी क्या कराता है perform कराता है 10% to shifting the position of the bits, यह क्या करता है कि इसका use किसलिए किया जाता है, कि जो bits है, उनकी position को change करने के लिए by a certain number of places, यानि कि कुछ number of places, यानि कुछ जगाओ पे to the right or left, right करने के लिए और left करने के लिए, which is considered a multiplication operation, जिसको हम कैसे consider करते हैं, multiplication operation के रूप में consider करते हैं, फिर अगला आता है दोस्तों, arithmetic operations, this refers to a bit addition and subtraction, यानि कि इसको refer करता है, addition और subtraction को, किसको करता है, refer करता है, also multiplication, division are sometimes used, यानि arithmetic operation क्या करते हैं, कि जो multiplication और division उसको कभी-कभी ही use करते हैं, these operations are more expensive to make, यानि कि इस operation को बनाने के लिए बहुँ ज़्यादा expensive है, addition can be used to substitute for multiplication and subtraction, for division यानि कि addition को क्या किया जाता है, substitute किया जा सकता है, किस के लिए? multiply के लिए, subtraction के लिए, और division के लिए, यानि कि addition को 안iliśmy सब्सक्राइब किया सकता है। और डिवीजन को सब्सक्राइब किया सकता है? तसक्रीजस को किया सकता है, किसी जगा पर? डिवीजन के जगा पर, जो आता है दूस्तो ab careful wr Ξो क्षब है लॉ अनल जो जो advisory रिलीव like कहा था छय ऑसा हैlee It was the first ALU placed in a single chip. यह पहला ALU था, जो किस में placed किया गया था? Single chip में. 9th क्या है, कि simple ALU have no divide or multiply operation. यानि जो simple ALU होते हैं, उनका क्या होता है? कि जो divide और multiply के operation नहीं होते. For these ALUs to perform these operations, they are used to add and subtract option. यानि कि क्या कहता है? कि जो ALU है, वो किस पे divide का और multiply के operation पे perform नहीं करते. जो ALU होते हैं, वो basically किस पे add और subtraction operation पे ही क्या करते हैं? दोस्तों, perform करते हैं. 10 वाद, the logic unit perform logical operation. जो logic unit होते हैं, वो क्या करते हैं? Logical operation को ही perform करते हैं. जैसे कि and हो गया, or हो गया and not हो गया and numeric test like checking if a number is negative और यह क्या करते हैं कि number को भी check करते हैं कि number कहीं ऐसा तो नहीं कि negative है तो ALU का काम यह भी होता है तो वीडियो आपको कैसी लगी दोस्तो हमें कमेंट करके जरूर बताएं वीडियो को like और चैनल को subscribe कर दीजिए और BCA वाले student से तो बहुत ज्यादा request है कि आप हमारे चैनल को subscribe कर दीजिए ताकि हम आपको लिए आने वाले टाइम पे सारी के सारी कि वीडियो अब हमारी क्या होंगे computer बेस्ट होंगे और जो कि most probably किस से refer करती होंगी कि BCA 51 से refer करेगी इस computer subject से refer करेगी वीडियो देखने के लिए थैंक्यू शो मत दोस्तो